नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं Current Affairs और इसके अंतर्गत हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं राज्य व्यवस्था के कुछ टॉपिक के बारे में। तो चलिए देख लेते हैं हम आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है लोकसभा अध्यक्ष, जिसे हम बोलते हैं संसद का पीठासीन अधिकारी, यानी कि जो निचला सदन होता है, जो निचला सदन यानी कि लोकसभा होता है, लोकसभा का पीठासीन अधिकारी कौन होता है? लोकसभा अध्यक्ष होता है। तो इसी के बारे में हम थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं यहाँ, काफी इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम के पॉइंट के अनुसार। तो हम देखते हैं निर्वाचन और पदावधि क्या होती है। तो देखिए इसकी जो पहली बैठक होती है संसद की, आ, मतलब जब भी पहली बैठक होती है तो उसमें जो सदस्य उपस्थित रहते हैं उनके द्वारा अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है, यानी कि अलग से कोई निर्वाचन नहीं होता, अध्यक्षों द्वारा चुनाव किया जाता है। इसके अलावा अगर ये उपस्थित नहीं है तो इसके अलावा जो रिक्त स्थान है उसको भरने के लिए यहाँ पे अन्य सदस्यों को चुना जाता है, या फिर राष्ट्रपति जो है लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव की तारीख भी यहाँ निर्धारित करता है। इसके अलावा हम देखें तो आमतौर पर जो अध्यक्ष होता है लोकसभा के जीवन काल तक पद धारण करता है, परंतु कुछ कंडीशन ऐसी आ जाती है जब वो अपना पद को त्याग देता है। कैसे? अगर वो संसद का सदस्य नहीं रहता है तो वो अपने पद पर नहीं रहेगा। यदि वो उपाध्यक्ष को, देखिए ध्यान देना यहाँ पे, लोकसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष को अपना त्याग पत्र देगा। अगर वो अपने हस्ताक्षर करके लोकसभा उपाध्यक्ष को क्या करे, त्याग पत्र देता है, तो वो अपने पद पर नहीं रहेगा। इसके अलावा अगर उसको हटाए जाने का प्रस्ताव है, मतलब चौदह दिन पूर्व सूचना देना पड़ेगा, तो अगर ये प्रस्ताव है संकल्प पारित करके यहाँ भेजा गया है तो वो अपने पद से यहाँ पे मतलब उसको हटाया जा सकता है। जब ये जो है सही मतलब संकल्प पारित ना हो जाए तब तक अगर प्रक्रिया चल रही है यहाँ पर संकल्प की, तो हम देख सकते हैं लोकसभा में उसे बोलने का अधिकार होगा, ठीक है, कार्यवाही का अधिकार भी होगा और इसमें भाग लेने का अधिकार होगा, और यहाँ हम देख सकते हैं देखिए मत देने का भी अधिकार होगा। परंतु एक स्थिति ऐसी आती है जब उसे मत देने का अधिकार नहीं होगा। कौन सा? अगर मत बराबर हो, जैसे टाई होने की स्थिति आ जाती है, तो यहाँ वो मत देने का अधिकारी नहीं होगा। इसके अलावा जब विघटित होती है लोकसभा तब वह अपना पद नहीं छोड़ता, परंतु कब तक रहता वो? देखिए जब नई लोकसभा आ जाती है तो उसकी पहली बैठक तक यहाँ पे वो अपने पद पर धारण मतलब पद पर बना रहता है। इसके अलावा उसकी कुछ भूमिका और उसके जो कार्य है शक्ति वो हम देख लेते हैं। तो पूरे जो प्रति मतलब जो होते हैं लोकसभा के जो सदस्य होते हैं, प्रतिनिधि का जो है मुखिया एक प्रकार से लोकसभा अध्यक्ष को हम बोल सकते हैं। सारी जो मतलब सभी सदस्यों की शक्तियों का अभिभावक हम बोल सकते हैं, या विशेष अधिकार का मुखिया उसे हम बोल सकते हैं। सदन का मुखिया प्रवक्ता होता है, मतलब अंतिम निर्णय उसी के हाथ में होता है। लोकसभा का पीठासीन अधिकारी ही नहीं बल्कि ये उससे भी काफी अधिक होता है, मतलब इसके पास काफी अधिक पावर होती है। इसके अलावा हम देखें तो इसको तीन प्रकार से पावर प्राप्त होती है। कहाँ कहाँ से? तो हमको याद रखना होगा भारत के संविधान से उसको पावर प्राप्त होती है, लोकसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियम से होती है, और संसदीय परंपराओं से उसको पावर प्राप्त होती है। और एक बात और देख लेते हैं यहाँ पर, देखिए अध्यक्ष की शक्तियां और कर्तव्य क्या होती है। तो जो सदन की कार्यवाही का संचालन है, नियम विधि निर्वहन और सारी चीजों की जो है प्राथमिक जिम्मेदारी, अंतिम निर्णय किसका होता है? लोकसभा अध्यक्ष का होता है। इसके अलावा भारतीय संविधान, लोकसभा की प्रक्रिया तथा जो कार्य संचालन नियम है, संसदीय पूर्व उदाहरणों का अंतिम व्याख्याकार लोकसभा अध्यक्ष को माना जाता है। अगर कोरम का अभाव है, कोरम का अभाव मतलब मिनिमम वह संख्या जब लोकसभा की बैठक शुरू कर दी जाती है, अगर वह संख्या नहीं है तो यहाँ पे वो उसको रोक देगा, जो एक प्रकार से सभा है। बराबरी की स्थिति में वह मत दे सकता है, परंतु जब संकल्प पारित हो तो बराबरी की स्थिति में मत नहीं दे सकता। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? जो लोकसभा अध्यक्ष है, पीठासीन अधिकारी वही करता है। तो राष्ट्रपति के द्वारा ये संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है। तो ये तो बात की हमने किसकी, लोकसभा अध्यक्ष की। और थोड़ी सी जानकारी और देख लेते हैं। देखिए, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, वो निर्धारित करने वाला कौन होता है? लोकसभा अध्यक्ष होता है। ये भी बात हमको याद रखना है। अगर कोई व्यक्ति दल बदल संबंधी यहाँ पे निर्हर्ता यानी कि डिस्क्वालिफिकेशन में फंसा हुआ है, उसके प्रश्न का निपटारा किया जाना है, तो इस बात का भी निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा ही किया जाता है। जो संसदीय समूह होते हैं उसका पदेन अध्यक्ष भी या सभापति कौन होता है? लोकसभा अध्यक्ष होता है। तो हमने बहुत सारी चीजें देखे हैं लोकसभा अध्यक्ष के बारे में, आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है इसके बारे में। तो चलिए अब देख लेते हैं यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे देखिए स्वतंत्रता निष्पक्षता ये हम देख सकते हैं। देखिए यहाँ ये थोड़ी सी बात है तो ज़्यादा यहाँ ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए वेतन भत्ते जो भी है ये हमने देख ली है। चलिए अब बात करते हैं आज के लेक्चर में सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है World's Children Report. तो ये World's Children Report है, एक प्रकार से किसके द्वारा ये जारी की जाती है? यूनिसेफ। यूनिसेफ के द्वारा इसे जारी किया जाता है। यहाँ हम देख सकते हैं World's Children Report जिसे हम बोलते हैं, और ये पहली बार है, मतलब पिछले 20 वर्षों में पहली बार है जब बच्चों के पोषण से संबंधित यहाँ पर रिपोर्ट जारी की गई है यूनिसेफ के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। और यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए इस रिपोर्ट के अनुसार देखें तो 5 वर्ष तक की उम्र के प्रत्येक 3 बच्चों में एक कुपोषण अथवा अल्प वजन की समस्या से ग्रस्त है। मतलब देखिए हम बहुत गंभीर स्थिति एक प्रकार से हम बोल सकते हैं पूरे विश्व में 5 में से 3 यानी कि 50% से अधिक यहाँ पे कुपोषण या अल्प वजन की समस्या से ग्रस्त है पूरे विश्व में। और पूरे विश्व में लगभग 200 मिलियन तथा भारत में प्रत्येक दूसरा बच्चा कुपोषण के किसी न किसी रूप में ग्रस्त यहाँ देखा गया है। और रिपोर्ट के अनुसार 2018 में भारत में कुपोषण के कारण 5 वर्ष से कम उम्र के लगभग जो है 8 लाख बच्चों की यहाँ मृत्यु हो चुकी है। इसके अलावा नाइजीरिया की बात करें तो 8.6 लाख, पाकिस्तान में 4.09 और कांगो गणराज्य में 2.96 लाख से भी अधिक यहाँ पे मृत्यु हो चुकी है। तो ये बात हमको थोड़ा सा ध्यान रखना, खास करके भारत के उपलक्ष्य में हमको ज्यादा ध्यान रखने की बनती है। यूनिसेफ की अगर बात करें तो United Nations Childrens Fund, यहाँ हम देख सकते हैं इसका जो है फुल फॉर्म है। और इसकी जो स्थापना की गई थी 11 दिसंबर 1946 को की गई थी। क्यों? क्योंकि जो द्वितीय युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो उस समय काफी जो है नुकसान हुआ था। खास करके देखिए यूरोप और चीन में जो बच्चे थे, महिलाएं थी, उनकी आपातकालीन जरूरतों को पूरा करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। 1950 में यूनिसेफ की जो कार्य सीमाओं को विकासशील देशों, मतलब जो डेवलपिंग कंट्री है, उनके जो देश है उनके बच्चों तथा महिलाओं की दीर्घकालिक जरूरतों को पूरा करने के लिए इसको विस्तारित कर लिया गया। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरपन में यह संयुक्त राष्ट्र का स्थायी अंग भी बन गया। ये आप लोगो देख सकते हैं यूनिसेफ का।
अब बात करते हैं, एक और रिपोर्ट है वैश्विक तपेदिक रिपोर्ट 2019। तपेदिक को क्या बोलते हैं? ट्यूबरकुलोसिस, क्लोसिस, मतलब हम बोल सकते हैं टीबी शॉर्ट फॉर्म में। तो यहाँ देखिए ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा, जिसे हम बोलते हैं डब्ल्यू एच ओ, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको जारी किया गया है, जिसे हम बोलते हैं वैश्विक तपेदिक रिपोर्ट, यानी कि ग्लोबल ट्यूबरकुलोसिस रिपोर्ट 2019। और यहाँ इस रिपोर्ट के अनुसार देखें तो आंकड़े जो है 202 देशों को यहाँ शामिल किया गया तथा उसके क्षेत्र को टोटल मिलाकर विश्व की जो लगभग है 99% जनसंख्या का यहाँ प्रतिनिधित्व इसके द्वारा किया गया है। अब जो एसडीजी है, एसडीजी यानी कि सस्टेनेबल गोल, जो डेवलपमेंट गोल है, जिसे हम बोलते हैं सतत विकास लक्ष्य, उसके क्रमांक नंबर थ्री के जो लक्ष्य है उसको सही यानी प्रभावी बनाने के लिए इस रिपोर्ट को प्रस्तुत किया गया है, ताकि जो इसके अनुसार अगर देखें तो आयु को जो है लोगों को स्वस्थ जीवन प्रदान करना और 2030 तक तपेदिक यानी कि जो टीबी है उसका उन्मूलन करना। यह रिपोर्ट जो है वर्ष 2018 में तपेदिक पर पहली बार संयुक्त राष्ट्र महासभा की उच्च स्तरीय बैठक में निर्धारित लक्ष्यों की दिशा में प्रगति प्रस्तुत करती है। तो हम देख लेते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, तो देखिए टोटल मिलाकर सत्रह है जो कि 2015 से 30 तक यहाँ पूरे किए जाने हैं विश्व स्तर पर। तो यहाँ हम देख सकते हैं पहला है गरीबी, मतलब गरीबी हटाओ, भुखमरी हटाओ, गुड हेल्थ और एंड वेलबींग, मतलब इसका मतलब होता है स्वस्थ जीवन जो होना चाहिए मनुष्य को प्राप्त होना चाहिए। तो इसी के उपलक्ष्य में यहाँ पे टीबी को जो है 2030 तक, मतलब एजेंडे के अनुसार अगर बात करें तो 2030 तक इसको खत्म किया जाना। तो गोल नंबर थ्री को ये फोकस कर रहा है। तो आपको क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है कि जो टीबी है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के कौन से गोल में शामिल है, तो ये है थर्ड नंबर के गोल में। इसके अलावा क्वालिटी एजुकेशन हमको देखने को मिलेगा और टोटल यहाँ पर सत्रह आपको देखने को मिलेंगे ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। इसके अलावा देखिए जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है उसमें जो हम देखें तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में प्रत्येक वर्ष विश्व तपेदिक रिपोर्ट जारी करता है, यानी कि जो विश्व ग्लोबल ट्यूबरकुलोसिस रिपोर्ट है वो प्रतिवर्ष जारी करता है उन्नीस सौ सत्तानवे से। इसका उद्देश्य क्या है? जो टीबी है उसका निदान के लिए वैश्विक क्षेत्रीय स्तर पर तथा देशों के स्तर पर व्यक्त की गई जो प्रतिबद्धता है और रणनीति, उसके संदर्भ में व्यापक रूप से मूल्यांकन करना इसका मुख्य फोकस है। इस रिपोर्ट का जारी की जाती है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। यहाँ देखें वैश्विक तपेदिक रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत में पिछले वर्ष जो है तपेदिक के जो रोगी है, यानी कि जो टीबी के रोगी है, उनकी संख्या में काफी कमी देखने को मिली, यानी कि पचास हजार की कमी यहाँ देखने को मिली है। 2017 में भारत में जो टीबी के रोग है, रोगी है, उनकी संख्या कितनी थी? Twenty seven point four lakh थी, और जो, जो 2018 में घटकर कितनी हो गई है? 26.9 लाख हो गई है। भारत के द्वारा ये कार्यक्रम भी या रिपोर्ट जारी की गई है, किसके द्वारा? भारत के अंतर्गत स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा इंडिया टीबी रिपोर्ट। इसके अनुसार अगर बात करें, ये जारी की गई थी, इसके अनुसार अगर बात करें यहाँ पे तो भारत ऑनलाइन अधिसूचना प्रणाली जिसका नाम है निक्षय, यानी कि N I N I K S H A Y, इसके माध्यम से सभी जो टीबी के मामले हैं उनको कवर करने के लिए यहाँ पे प्रतिबद्ध है या उसके निकट है। ये हम देख सकते हैं निक्षय, याद रख सकते हैं, सूचना प्रणाली है भारत के अंतर्गत।
डब्ल्यू एच ओ की अगर बात करें तो देखिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसका पूरा नाम है, special agency of the United Nation, मतलब यूनाइटेड नेशन की स्पेशल एजेंसी हम बोल सकते हैं जो स्वास्थ्य से रिलेटेड यहाँ पर यानी कि पब्लिक हेल्थ से रिलेटेड जो इंटरनेशनल लेवल के हैं उनको मेंटेन करती है। स्थापना कब हुई थी इसकी? 7 अप्रैल 1948 को हुई थी। तो यहाँ हम देख सकते हैं 7 अप्रैल को। और जो हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंतर्गत। और जो हेड है अभी वर्तमान में टेड्रोस अधानोम है। और यहाँ हम देख सकते हैं देखिए जो फाउंडर है कौन कौन सी कंट्री हम देख सकते हैं यहाँ पे, ये नॉर्मल चीज़ें है। और जो पैन अमेरिकन हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसकी सब्सिडरी है, ये लोगो आप देख सकते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का। आगे बढ़ते हैं, बात की जा रही है One Nation One FASTag की। तो फास्टैग होता क्या है, देखिए जैसे आप टोल प्लाजा में जाते हो, गाड़ी रुकती है, गाड़ी रुकने के बाद आपको वहाँ पे देखिए आपका जो है पर्ची कटती है, पर्ची कटने के बाद आप उसको पैसे का भुगतान करते हैं और आपको जो है वहाँ से जाने दिया जाता है। तो काफ़ी टाइम और काफ़ी जो आपका ईंधन है, पेट्रोल डीजल है, जो है काफ़ी नुकसान होता है। तो इसी को देखते हुए यहाँ पे One Nation One FASTag की यहाँ पे जो है लागू करने की बात की जा रही है। किसके द्वारा? सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री जो हमारे वर्तमान में नितिन गडकरी जी, इनके द्वारा। तो One Nation One FASTag की बात अगर बात करें तो एक प्रकार की स्कीम है जो कि 1 दिसंबर 2019 से संपूर्ण देश में लागू की जाएगी। उद्देश्य क्या है? टोल जो टोल प्लाजा है वहाँ पे टोल संग्रह यानी टोल को जो है कलेक्ट करने के लिए एक प्रकार से डिजिटल रूप से एकीकृत करना इसका मुख्य उद्देश्य है। तथा संपूर्ण जो भारत में वाहन है उनको निर्बाध यानी स्वतंत्र रूप से गतिशीलता मतलब स्वतंत्र रूप से चलने के लिए यहाँ पर सुनिश्चित करना, मतलब टोल प्लाजा पे आप वाहन रुकेंगे नहीं और नहीं रुकेंगे तो ऑटोमेटिक ये जो है टोल कट जाएगा और जो आपकी वाहन नहीं रुकेगा तो ईंधन की भी बचत होगी और समय की भी। तो यहाँ पे एक प्रकार से कौन सी टेक्नोलॉजी प्रयोग होगी? आर एफ आई डी, जिसे हम बोलते हैं radio frequency identification. Radio frequency identification जो प्रणाली है वो यहाँ पे इसका यूज किया जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो यातायात है वो वहाँ पे स्वतंत्र रूप से आप चल सकेंगे और ईंधन और समय की काफी बचत होगी। तो फास्टैग में हम देख सकते हैं कि स्टिकर होता है, स्टिकर होता है जो कहाँ लगा होता है? विंड स्क्रीन यानी कि मेन स्क्रीन में आप देख सकते हैं। देखिए ये है फास्टैग और यहाँ देखिए ये जो है हमारी वाहन है, वाहन में विंड स्क्रीन पे देखिए फास्टैग लगा है और यहाँ पे देखिए फास्टैग रीडर है, जो टोल प्लाजा है वहाँ फास्टैग रीडर लगा रहेगा, सीसीटीवी कैमरा रहेगा जो क्या करेगा यहाँ ट्रैफिक मॉनिटरिंग करने का काम रहेगा। तो ये देखिए जो गेट है ये ट्रैफिक का गेट लगाने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑटोमेटिक ये स्कैन कर लेगा और ये जो फास्टैग स्टिकर है इसमें आपका जो अकाउंट नंबर है वो सारी चीजें यहाँ कनेक्ट रहेगी और ऑनलाइन आपकी जो राशि है कट जाएगी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में आपको उसकी रिपोर्ट प्राप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार से कुछ वर्क करने वाला है ये जो फास्टैग प्रणाली है। तो 1 दिसंबर 2019 से ये सभी जगह लागू हो जाएगी, मतलब जो बैंक खाते हैं उनमें सभी जो है ऑटोमेटिक वहां से बिना रुके आपका जो है पेमेंट हो जाएगा। जो रिचार्ज अगर फास्टैग जो रिचार्ज की अगर बात करें तो credit card, debit card, RTGS, net banking इनके द्वारा, और जो एक बार फास्टैग ले लिया जाएगा वो 5 साल के लिए यहाँ पे वैलिड रहेगा, आवश्यकता अनुसार उसमें रिचार्ज करवा सकते हैं।
बात की जा रही है मातृत्व अवकाश की, तो मातृत्व अवकाश यहाँ हम देख सकते हैं, देखिए सरकारी संस्थान की नहीं, यहाँ पे निजी शिक्षण संस्थान की बात की जा रही है, यानी कि निजी शिक्षण संस्थानों में जो प्रेगनेंसी के बाद जो वुमेन होती है, जो टीचर्स होती है, टीचर और अन्य कर्मचारी है, उनको यहाँ मातृत्व अवकाश दिए जाने के यहाँ पे लागू, मतलब लागू किए जाने वाला पहला राज्य बन गया है कौन सा, केरल। मतलब केरल के द्वारा ये निर्धारित कर दिया गया है कि वो जो है मातृत्व लाभ कानून में संशोधन के बाद ये सुविधा प्रदान करने वाला है। मतलब केरल पहला देश का राज्य ऐसा बन गया है जो कि निजी शिक्षण संस्थानों में मातृत्व अवकाश देगा। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए महिला कर्मचारियों को पूर्ण वेतन के साथ साथ क्या दिया जाएगा, 26 माह का मातृत्व अवकाश मिलेगा, साथ में चिकित्सा जो है भत्ता के रूप में एक हजार रुपए भी यहाँ पे प्रदान किया जाएगा। तो ये हम देख सकते हैं केरल का नाम खास करके आपको याद रखना है, पहला राज्य बन गया है देश का। इसके अलावा बात करते हैं जो हमारे राष्ट्रपति जी है रामनाथ कोविंद जी, वो अभी फिलीपींस के दौरे पर है। तो यहाँ भारत और फिलीपींस के बीच में बात की जा रही है, तो दोनों के मध्य यहाँ पे चार मुख्य रूप से द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है। तो जो भारत के राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद जी, वो जापान और फिलीपींस के दौरे पर है। तो पहली यात्रा उनकी कौन सी हुई है, फिलीपींस की। तो ये कब से कब तक रहेंगे, देखिए सत्रह अक्टूबर से लेकर इक्कीस अक्टूबर तक फिलीपींस की यात्रा पर रहेंगे। और यात्रा पर क्यों गए हैं, जो फिलीपींस के राष्ट्रपति है रोड्रिगो दुतर्ते, इनके द्वारा आमंत्रण भेजा गया था किसको, रामनाथ कोविंद जी को, कि उनकी जो सत्तरवीं वर्षगांठ है राजनयिक संबंधों की स्थापना की, उसके अवसर पर इनको बुलाया गया था। तो उसी के लिए यहाँ पे ये दौरे पर है सत्रह अक्टूबर से इक्कीस अक्टूबर तक। और यहाँ पर चार जो मुख्य रूप से समझौते किए गए हैं वो किए गए विज्ञान और प्रौद्योगिकी, समुद्री पर्यटन और तथा संस्कृति, इन सहित जो है टोटल मिलाकर चार समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है। इसके अलावा इन समझौतों में सफेद शिपिंग डेटा का आदान प्रदान भी शामिल है, वाणिज्यिक और गैर गैर सैन्य जहाजों की आवाजाही भी के बारे में भी यहाँ पे पहचान की जानकारी शामिल की गई है। आप देख सकते हैं रामनाथ कोविंद जी और रोड्रिगो दुतर्ते जो कि फिलीपींस के राष्ट्रपति है। अगली बात करते हैं सैनिक स्कूल की बात की जा रही है यहाँ पे। तो सैनिक स्कूल होता क्या है, देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं सैनिक स्कूल जो है भारत का पहला सैनिक स्कूल, इसकी स्थापना की गई थी 1961 में। जो राज्य था वो था महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में पहले सैनिक स्कूल की स्थापना की गई थी। इसके बाद अगर बात करें तो हरियाणा, पंजाब, गुजरात, इसके अलावा राजस्थान और ये इन इन सभी राज्यों में यहाँ पर सैनिक स्कूल की स्थापना की गई बारी बारी से। मुख्य उद्देश्य क्या होता है इसका, छात्रों को उचित शिक्षण देकर राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि एनडीए में प्रवेश कराना इसका मुख्य उद्देश्य होता है। और यहाँ शिक्षा कैसी दी जाएगी, यहाँ पे अंग्रेजी माध्यम में दी जाती है यहाँ पे। और जो ये स्कूल है कैसे रन होता है, सोसाइटी द्वारा गठित बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के द्वारा इसको संचालित किया जाता है। इसके चेयरमैन की अगर बात करूं मैं तो इसके चेयरमैन जो होते हैं या अध्यक्ष होते हैं देश के रक्षा मंत्री होते हैं, यानी कि वर्तमान में कौन है, हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी है, वो अभी यहाँ पे चेयरमैन के पद पर है सैनिक स्कूल के। और इसके अलावा देखें तो राज्यों के मुख्यमंत्री तथा शिक्षा मंत्री बोर्ड के सदस्य होते हैं। एनडीए जो होता है यानी कि राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के तहत यहाँ पे 28 स्कूल अभी वर्तमान में है। तो यहाँ करंट में है क्या इसके बारे में देखिए, जो हमारे केंद्रीय रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह हैं, इन्होंने सैनिक स्कूलों में पहले अभी तक क्या होता था कि जो लड़के हैं, लड़कों को ही इसमें जो है भर्ती किया जाता था, परंतु यहाँ पे इनके द्वारा प्रस्ताव की मंजूरी दे दी गई है कि अब सैनिक स्कूल में 2021 और 22 के सत्र में लड़कियों को भी प्रवेश मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हमको याद रखना है इसके बारे में। और इसके साथ साथ यहाँ पे संबंधित अधिकारी शिक्षण संस्थानों में आवश्यक बुनियादी सुविधा तथा पर्याप्त महिला कर्मचारियों की उपलब्धता सुनिश्चित करने का भी इनके द्वारा आदेश दिया गया है, ये हमको याद रखना है। इसके अलावा हम अगर बात करें तो देखिए आपको ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे देखिए जो बात की जा रही है, देखिए एसडीजी हमने देखे थे अभी सत्रह है टोटल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, तो इसमें पाँचवें नंबर में अगर देखें आप तो जेंडर इक्वलिटी यानी कि जो लैंगिक समानता है इसकी बात की जा रही है, यानी कि महिला और पुरुष यानी गर्ल्स और जो बॉयज होते हैं दोनों को समानता दी जाए और असमानता को खत्म किया जाए। तो पाँचवें नंबर का हम देख सकते हैं जेंडर इक्वलिटी, ये इसी के तहत इसको वर्क किया जा रहा है। तो हम इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं। देखिए रक्षा मंत्री के द्वारा ऐसा क्यों बोला गया है, क्योंकि दो साल पहले हम देख सकते हैं मिजोरम का एक सैनिक स्कूल है जिसका नाम है झिंग झिप, ये इनमें जो है पायलट प्रोजेक्ट शुरू कर किया गया था, सफलतापूर्वक उसको किया गया है। उसी के पश्चात यहाँ पे इनके द्वारा फैसला लिया गया है कि महिलाओं की यहाँ पे बराबर भागीदारी हो, लैंगिक समानता तथा केंद्र सरकार द्वारा जो शुरू किया गया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, इसको आगे बढ़ाने के लिए यहाँ पे कदम उठाया गया है। और ये जो मिजोरम का स्कूल है झिंग छिप, जो सैनिक स्कूल है, इसने इतिहास रच दिया। क्यों? क्योंकि जो है पहला सैनिक स्कूल बन गया है जिसने लड़कियों को यहाँ पे दाखिला या प्रवेश दिया है। चार जून 2018 को छह लड़कियों को इसने प्रवेश दिया था। तो यहाँ पे हमको याद रखना है मिजोरम के बारे में। आगे बढ़ते हैं, एक ट्रेन की बात की जा रही है, स्पेशल ट्रेन जिसका नाम है बौद्ध सर्किट स्पेशल ट्रेन। तो ये जो है 19 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक भारत और नेपाल के बीच में अपनी पहली बौद्ध सर्किट ट्रेन चलाने की यहाँ पर घोषणा की गई है। किसके द्वारा? भारतीय रेलवे आईआरसीटीसी के द्वारा। आईआरसीटीसी का फुल फॉर्म आपको बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। ट्रेन यात्रियों को क्या करेगी, जो गौतम बुद्ध है उनके जीवन स्थल से जुड़े जो अहम स्थल है उनकी यात्रा करवाएगी। तो यहाँ जो ट्रेन है नई दिल्ली के सफदरजंग रेलवे स्टेशन से शुरू होगी, यानी कि यात्रियों को लेकर जाएगी। उसके अलावा गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े वो बहुत सारे जो स्थल है उनकी यात्रा करवाएगी और वापस आकर वहीं अपनी यात्रा को खत्म कर देगी। तो ये हम देख सकते हैं, क्या नाम है, बौद्ध सर्किट स्पेशल ट्रेन। और भारत और नेपाल के बीच में अपनी जो है, भारत और नेपाल के बीच में आपको याद रखना है, आईआरसीटीसी के द्वारा, आईआरसीटीसी के द्वारा इसकी घोषणा की गई है। बात करते हैं आज की इंपॉर्टेंट कंट्री के बारे में। तो आज की इंपॉर्टेंट कंट्री हम देखने वाले हैं सीरिया। तो सीरिया को हम सबसे पहले मैप में निहार लेते हैं। हम चलते हैं यहाँ, देखिए सीरिया हमको कहाँ मिलेगा, ये हमारा भारत हो गया। भारत से हम चले कहाँ पर, ये ऊपर की ओर, ठीक है। तो हमको सीरिया ये देखो, ये देखने को मिल रहा है यहाँ पे, लेबनान आपको दिख रहा है, देखिए टर्की, टर्की के नीचे सीरिया, सीरिया के बाद हमको देखिए इराक दिख रहा है, जॉर्डन हम देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर लेबनान देख सकते हैं। तो ये हमको देखने को मिल रहा है, देखिए ये भूमध्य सागर वाला एरिया आपको दिख, दिख रहा है, ये देखिए मेडिटेरियन सी।
और ये एशिया का एक देश है, ठीक है। और टर्की आप ऊपर देख सकते हैं, टर्की हालांकि देखिए आधा एशिया में आता है और आधा यूरोप में आता है। एक और कंट्री कौन सी है जो यूरोप में भी आती है, यूरोप महाद्वीप में और एशिया में भी, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आप देख सकते हैं सीरिया की लोकेशन, ये देखिए यहाँ भारत है और यहाँ से हम चले तो यहाँ आपको सीरिया नजर आ रहा है। चलिए वापस चलते हैं। यहाँ पे सीरिया की जो राजधानी है वो है दमास्कस। इसके अलावा हम देखें प्रेसिडेंट अगर बात करें तो बशर अल असद इसके जो है प्रेसिडेंट है और करेंसी है सीरियन पाउंड, ये हम देख सकते हैं। यहाँ पर मेडिटेरियन सी आप आसपास लोकेशन को निहार सकते हैं। यहाँ देखिए भारत की स्थिति में भी देख सकते हैं यहाँ पे। तो सीरिया आपको कहाँ देखने को मिलेगा, आप सबसे पहले तो आप टर्की देखिए, ये टर्की दिख रहा है आपको, ये देखिए, तो टर्की के जस्ट नीचे आपको सीरिया नजर आ रहा है, ये देखिए ये है इधर साइड, मतलब एशिया के पश्चिमी भाग में हम देख सकते हैं सीरिया है। तो ये तो था हमारा कंप्लीट लेक्चर। हम देख सकते हैं क्या क्या हमने पढ़े, मैप प्रैक्टिस देखे हमने, बौद्ध सर्किट स्पेशल ट्रेन के बारे में जाने, इसके अलावा सैनिक स्कूल के बारे में जाने। यहाँ पे देखिए जो है यहाँ पे महिलाओं की यानी छात्राओं की भी भर्ती की जाएगी यहाँ पर। इसके अलावा भारत और फिलीपींस के अंतर्गत चार समझौते पर हस्ताक्षर हुए वो देखें। मातृत्व अवकाश के बारे में देखिए जो कि केरल पहला राज्य बना है। यहाँ पे फास्टैग सर्विस मतलब एक दिसंबर, मतलब एक प्रकार से यहाँ पे देखिए एक दिसंबर 2019 से संपूर्ण देश में लागू हो जाएगी, ये निर्धारित किया है नितिन गडकरी जी ने, जो कि है सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री। इसके अलावा हमने देखे डब्ल्यू एच ओ के बारे में, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यहाँ पे वैश्विक तपेदिक रिपोर्ट यानी कि वर्ल्ड हेल्थ जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा ग्लोबल ट्यूबरकुलोसिस रिपोर्ट 2019 जारी की गई है। इसके अलावा हम देखें तो ये जो है ट्यूबरकुलोसिस किसके अंतर्गत आता है, एसडीजी के गोल नंबर थ्री के अंतर्गत आता है। और अगर बात करें हम United Nations Children Fund की, तो इसके द्वारा हमने देखे हैं, देखिए इसके द्वारा भी एक रिपोर्ट जारी की गई है World's Childrens Report. और हमने बात करें देखिए जो लोकसभा अध्यक्ष होता है यानी कि पीठासीन अधिकारी, उसकी शक्तियों के बारे में देखें, उसकी क्वालिफिकेशंस क्या होती है, उसके निर्वाचन कैसे होता है, सारी चीजें हमने इस लेक्चर में जानी है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।